नमस्ते डियर उचकती अभियास खंड़ दो परतिलेखन संख्या 23 और 24 अगर आप इस वीडियो का बिटी अब चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया गया है समय शुरू हो रही है थोड़ी दिर में स्टार्ट भायों और बहनों आज मुझे बड़ी परसंता है कि हमारे बड़े बड़े क्रीसी बैज्ञानिक और क्रीसी बिशेसग अपने अनुसंधानों के सार राष्ट भासा हिंदी में प्रस्तुत करने के लिए पूरे देश से यहां एकत्र हुए है मैं तो हमेशा ही कहता रहा हूं कि किसानों तक नई जानकारी उनकी ही भासा में पहुचाई जा सकती है आपको अच्छा किया कि स्री गनेश राष्ट भासा हिंदी से किया मैं तो चाहूंगा कि सभी भारतिये भासाओं में राष्टिये क्रीसी सम्मेलन आयोजित किये जाए ताकि सभी छेत्रों के किसानों को पता चले कि उनके लिए इस देश के क्रीसी पैज्ञानिक कितनी मेहनत से नई नई किसमे और तकनीके निकाल रहे हैं अब से तीन दीन बाद हम नए वर्ष में परवेश करेंगे मुझे बताया गया कि सन 1995 के वर्ष को युनेश को ने सहन सिलता का वर्ष घोसित किया था सायद भारत में इसके बारे में जाइदा चहल पहल या चर्चा नहीं हुई क्योंकि भारत तेश और भारतिये लोग तो हैं ही सहन सिल इसमें भी सबसे जाइदा सहन सील हैं किसान आप खुद हिसाब लगा लो हर तरह से भारत का किसान संसार का सबसे सहन सील प्रानी सिद्ध होगा आज कल जाड़ा जोरों से पढ़ना शुरू हो गया है फिर भी उत्तर भारत का किसान सित लहर की परवाह किये बिना आधी रात को उठकर अपने गेहूं के खेत में पानी लगा रहा है क्योंकि बिजली कुछ घंटों के लिए आती है किसान ठंड सह कर फसल उगाएगा और फसल पकते पकते गर्मिया शुरू हो जाएंगी तो जेट की तपती धूप में वह खेतों में कटाई वह मडाई का काम करेगा यह जाड़ा पाला सहना और कड़ी गर्मी में पसीने से लटपत होकर काम करते रहना इतनी सहन सिलता बस किसान के बूते की ही है फिर हिंदी बोलने वाला तो और भी जैदा सहन सिल है हर हाल में जी रहा है गेहुम चावल विदेशों में किस भाव बिकता है और हम उसे क्या भाव देते हैं हर चीज के दाम आसमान पर पहुँच गए हैं महंगाई इतनी बढ़ गई है मगर किसान की मिहनत का पूरा मुआपजा देने में हम दस बहाने बनाते हैं और किसान है की बरदास्त कर रहा है बिजली महंगी हो गई डिजल महंगा हो गया संकर बीज महंगा मिलता है रासाइनिक खादे महंगी मिलती हैं मगर दालों के भाव चड़ गए तो चिल्लपों सुरू हो जाती है मेहनत करता है किसान और उसकी मेहनत पर फलते फुलते हैं विचौलिये मंडी के दलाल आलू के चिप्स बनाने वाले वैपारी उसकी फसलों का तेल निकालने वाले वैवसाई ये सारी बाते सहते हैं हमारे किसान भाई सो किसान से बड़ा सहनसील और कोई नहीं कोई आता है तो खराब किस्म का बीच बेच जाता है तो दूसरा जिप्सम के नाम पर मिटी बेच जाता है कई एक नकली कितना सक दवाय बिक रही है छिड को तो कोई असर ही नहीं होता किसान बेचारा सब कुछ सह रहा है मैं समझता हूँ कि यहां जो क्रिसी बैग्यानिक हिंदी में अपने सोध पत प्रस्तूत कर रहे हैं वे भी बड़े सहनसील होंगे भायों और बहनों मतलब यह है कि अगर संसार को सहनसील बनाना है तो सभी लोगों को दुनिया भर में हिंदी भासा का परचार और परसार करना चाहिए जादा तर वैपार के लिए कच्चा माल तो किसान ही पैदा करता है फिर किसान के लिए क्रिसी अनुसंधान के खर्च में दुनिया भर में कटोती क्यों की जा रही है कटोती करनी है तो बहुत से और छेतर भी हैं अमीर देश सन 1990 में खेती बारी को आगे बढ़ाने के लिए जो सहायता दे रहे थे वह थी 12 अरब डॉलर और 10 साल बाद 2000 में दो अरब डॉलर की कटोती कर दी और यह 10 अरब डॉलर रह गई तो पूरी दुनिया को खेती बारी से जोड़ने की जरूरत है तभी यह दुनिया आपस में लड़ना मरना बंद करेगी मेरा बस चले तो मैं तो हिमालय की सबसे उची चोटी सागर माथा जिसे दुनिया एवरिस्ट कहती है पर चढ़ूं और पूरे जोर से अवाज लगाऊं की यह धर्ती के वासियों बंधूप छोड़ो और हल नहीं तो आप ही सोचो कि 20 सार बाद 2020 में जब दुनिया की आवादी आठ अरब हो जाएगी तो सबको खिलाने लायक खाद्यान कैसे उपलब्द होगा उस समय चीन को भी बाहर से गेहूं मगाना पड़ेगा सोभागे से भारत के बारे में तो क्रिसी विशेशग्यों का यही अनुमान है कि भारत के किसान और क्रिसी बैग्यानिक मिल जुलकर बड़ी हुई अवादी का भी पेट भर पाएंगे आज हमारे अन भंडार में साड़े तीन करोड टन से जादा अनाज भरा है रवी की फसल आने के बाद यह बढ़कर पांच करोड टन तक जा सकता है रखने की जगह नहीं है इसलिए समाज कल्यान के कामों में लगाने और बिविद रूपों में निर्यात करने के अवसर बढ़ रहे हैं काम के बदले अनाज और बच्चों को पाट सालाओं में नास्ता कराने वग खाना खिलाने के काजिकरम पूरे देश में चलाए जा सकेंगे यह एक तरह से दूसरी क्रीशी क्रांती का ही नतीजा है कि हम 101 करोर से जायदा आवादी को अपने खेतों में उपजाई फसल से ही खाद्यान उपलब्द करा रहे हैं खाने वाले तेल की कुछ वर्सों में पहले कमी हुई थी हमने पूर जोर कोशिस की पिछले कुछ वर्सों में आयात तो घटकर परती वर्स 300 करोर रुपिये का हो गया वहीं तिलहनी फसलो और उनसे उद्पन पदार्थों का निरियात आठ गुना बढ़कर पचीस सो करोर रुपिये से भी उपर हो गया यह सब फल है किसानों बैग्यानिकों और एवं परचार परसार कारेकरताओं के अथक पर्यास इस प्रगती में आज क्रिसी बैग्यानिकों का योगदान किसी से छुपा नहीं है इसे सारी दुनिया मानती है जहां भी भूख है वहां लोग भारत की मिसाल देते हैं कि देखो इस महान देश ने भूख की चुनोती का किस तरह डट कर सामना किया आज जब निर्यात के अफसर खुले हैं विशु का परिवेश बदल रहा है सारी दुनिया के बजार खुल गए हैं सो भागे से दुनिया में साकाहार भी बढ़ रहा है इस समय हमारे बिविध वेंजनों को विशु बजार में परचलित करने के बड़े मौके है आजब परिवेश बदल के बढ़े दुनिया में पर यथिवां रहा है सारी के बड़े दूल टु के सैने के बड़ेश च few वे दुनिया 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 थुनिया रहा है झाल झाल